इधर राजधानी में गुल बिजली को लेकर अब सरकार सख्त है। नगरीय प्रशासन मंत्री Bhupendra Singh ने बुधवार को बैठक बुलाई है। बता दें कि बंसल न्यूज पर मंत्री Bhupendra Singh ने कहा कि राजधानी में जल्द ही स्ट्रीट लाइट्स एक बार फिर शुरू हो जाएंगी। बता दें कि राजधानी भोपाल के लगभग हर क्षेत्र में स्ट्रीट लाइट बंद है और ऐसे में लोगों को काफी परेशानी हो रही है। लोग परेशान हैं, शिकायतें भी की गई, जिसके बाद सरकार सख्त है और अब खुद मंत्री Bhupendra Singh ने कहा कि जल्द ही राजधानी में स्ट्रीट लाइट एक बार फिर जलेंगी।
खासकर भोपाल को लेकर बिजली कटौती की बात कही जा रही, कई ऐसी कॉलोनियां हैं जहां पर अंधेरा है, तो क्या इसको लेकर कोई बैठक या आपकी तरफ से कोई निर्देश जारी किए गए?
तो देखिए, मैं कल बैठक बुलाऊंगा इसको लेके। आज चूंकि हम लोगों की कोर ग्रुप की बैठक है तो कल बैठक बुलाएंगे और कल बैठक बुलाकर इसका रास्ता निकालेंगे और मुझे उम्मीद है कि कल हम लाइट चालू कर लेंगे।
चलिए इस खबर पर रुक कर लेते हैं। संवाददाता दीपक का हमारे साथ राजधानी भोपाल से लाइव जुड़ गए हैं। दीपक, जिस तरह के हालात हमने देखे, कल शाम से ही ये मुश्किलें हुई हैं लोगों को कि स्ट्रीट लाइट्स बंद थी और खासकर कि उन सड़कों पर जहां पर ट्रैफिक ज्यादा रहता है। ऐसे में अब मंत्री ने आश्वासन दिया है कि जल्द से जल्द इस समस्या का हल निकाल लिया जाएगा।
जी जी मैं बता दूं कि राजधानी भोपाल में अपडेट कर देता हूं कि कल से नहीं, करीब चार से पाँच दिन से लाइट की जो बुरी स्थिति बनी हुई, स्ट्रीट लाइट जो है चार से पाँच दिनों से बंद चल रही है। और एक इसमें विषय सामने आता है, चौदह करोड़ रुपए का जो बिल बकाया है, इसको लेकर भोपाल सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने भी जो है अपना गुस्सा जताया था बैठक में, और उन्होंने कहा था कि जो भी हो जल्द से जल्द लोगों को सुविधा मुहैया कराया जाए। अभी हम भोपाल के सबसे पॉश इलाके अरेरा कॉलोनी में मौजूद है, जहां पर वीआईपी लोग रहते हैं। वहां की यह स्थिति है कि आप देख सकते हैं कि ये स्ट्रीट लाइट के जो खंभे हैं मेरे पीछे हैं, ये सब पूरी तरह से बंद हैं और यहाँ पर पूरी दूर दूर तक अंधेरा है, जिसके चलते लोग दहशत में हैं। और अधिकतर जो है लोगों को घरों में चोरी की वारदातें और उनके वाहन चोरी की कई वारदातें जो है अंधेरे का फायदा उठाकर, ब्लैक स्पॉट का फायदा उठाकर जो है अंजाम दी जा रही है। इसके अलावा लोगों में यह दहशत है कि जो लड़कियां पढ़ने के लिए रात्रि को आती हैं कोचिंग से, तो उनके साथ छेड़छाड़ की घटनाएं भी हो सकती है। तो ये एक बड़ा जो है सुरक्षा की दृष्टि से भी बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और दूसरा यह कि जो स्मार्ट सिटी, नगर निगम और इलेक्ट्रिसिटी विभाग में तीनों में समन्वय नहीं बैठ पा रहा इन विभागों में, इसके कारण ये अंधेरा का दंश जो है राजधानी भोपाल की तमाम जनता झेल रही है। हालांकि इसको लेकर मंत्री जो है, नगरीय प्रशासन मंत्री, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि बुधवार को एक बैठक बुलाएंगे और जो बीच का रास्ता होगा जनता को कैसे सुविधा मुहैया कराई जाएगी, इसको लेकर एक बैठक की जाएगी। फिलहाल अभी जो है जनता दहशत में है, क्योंकि स्ट्रीट लाइट बंद है, इससे एक्सीडेंट की घटनाएं बढ़ने की संभावना है। इसके अलावा चोरी की घटनाएं तो लगातार हो ही रही है और जो है छेड़छाड़ की घटनाएं भी, जो असामाजिक तत्व अंधेरे का फायदा उठाकर नशे का सेवन करके वहाँ पर छेड़छाड़ की घटनाओं को वारदात को अंजाम दे सकते हैं, जिसके चलते राजधानी भोपाल की जनता इस समय दहशत में है। जी शुभांगी।
बिल्कुल सही कहा दीपक आपने, और अब यही उम्मीद की जा सकती है कि कल हो रही बैठक में इसका हल निकाला जाए और जल्द से जल्द सड़कों को फिर रोशन किया जाए, क्योंकि आपने जैसा जिक्र किया है क्राइम रेट भी बढ़ता है, अंधेरे का फायदा उठाकर कई तरह के वारदातों को अंजाम भी दिया जाता है। और ऐसे में राजधानी की हम बात कर रहे हैं, स्मार्ट सिटी का तमगा हम लेकर चलते हैं, और ऐसे में इस तरह की असुविधाओं से जनता परेशान होती है और शिकायतें भी करती है। फिलहाल धन्यवाद तमाम बातचीत के लिए।